Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 7th का Science, that is उसका चैप्टर नंबर 12 का MCQ अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। Science सब्जेक्ट को पढ़ें उससे पहले ज़रूरी है कि मैं आपको आपके बाकी टीचर्स से मिला दूं जो आपको हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स पढ़ाते हैं, और इन सब का साथ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी हम हमारे एग्जाम में क्या हो पाएंगे, हम होंगे कामयाब। और इसी अच्छी सी बात से चलिए अब मैं शुरुआत कर देती हूँ हमारे नेक्स्ट चैप्टर की, जिसका नाम है reproduction in plants. वेल, आ, कई स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी शायद पुराने वीडियोस देखे होंगे जिसमें मैंने इसका पूरा चैप्टर पढ़ाया हुआ है। हर एक टॉपिक को, उसके सब टॉपिक्स को हमने अच्छे से पढ़ा था, ठीक है। हमने देखा था कि किस तरह से reproduction करते हैं प्लांट्स, फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, पॉलिनेशन क्या होता है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन पढ़ा हमने, ठीक। मतलब सारी तरीके की मेथड्स को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो भाई आप कॉन्सेप्ट वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्लियर है। और इसके साथ साथ हमने एक रिविजन वीडियो भी इसका ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ है, क्लियर है। इसके सारे सॉल्यूशन, एनसीईआरटी सॉल्यूशन, सब कुछ आपको इस चैप्टर का ऑलरेडी मिलेगा। बस आपको Magnet Brains पर जाना है, वहां पर आप हमारी प्लेलिस्ट देखिएगा, उसमें आपको सब कुछ दिख जाएगा, क्लियर है। चलिए, तो वेल ये तो हमारी प्रीवियस की कुछ बातें हो गई। अब हम क्या स्टार्ट करेंगे, इसके MCQ सॉल्यूशन। अब ये MCQ बेटा बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए या फिर वो एग्जाम में आपको MCQ फॉर्म में पूछा जाए, तो आप अगर ये मेरा वीडियो देखेंगे तो आपको सारे तरीके के आंसर्स देने में आप कैपेबल हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करेंगे हम सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 से, जिसमें आपसे पूछा है कि bisexual flowers are those flower which have both. अब हर एक वर्ड का जो मतलब है ना, वो आपको ध्यान में रखते हुए चलना है। सबसे पहले आपसे क्या पूछा हुआ है, बोला क्या है, बाइसेक्सुअल, ठीक है। क्या पूछा है, क्या बोला गया है, बाइसेक्सुअल फ्लावर। अब ये बाइसेक्सुअल फ्लावर का क्या मतलब होता है, तो ये जहां पर बाई वर्ड लिखा होता है ना, इसका मतलब होता है टू। क्या होता है इसका मतलब, टू। That means कि ऐसे फ्लावर्स जिसमें मेल और फीमेल, ठीक है, दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होते हैं, है ना, उसे आप क्या कहोगे, उसे हम कहते हैं बाइसेक्सुअल फ्लावर। क्या कहते हैं उसे हम, बाइसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है। सो ऐसे bisexual flowers are those flowers which have both female and male, okay. अब जो आपका फीमेल पार्ट होता है फ्लावर का, उसे हम कहते हैं पिस्टल। क्या कहते हैं, पिस्टल, क्लियर है। और जो मेल होता है उसे हम कहते हैं स्टैमन। क्या कहते हैं, स्टैमन, क्लियर है। ये याद रखिएगा कि स्टैमन और पिस्टल्स जो है वो आपके मेल और फीमेल पार्ट्स कहलाते हैं फ्लावर के। क्लियर हुआ? तो जिन बच्चों को नहीं पता था उन्हें अब पता चल गया है, और जिनको पता था तो बहुत अच्छी बात है। तो आपसे यही पूछा हुआ है कि बाइसेक्सुअल फ्लावर्स कौन से होते हैं, तो भाई बाइसेक्सुअल फ्लावर जिसमें मेल और फीमेल पार्ट्स दोनों हो फ्लावर का, उसे हम कहते हैं। अब मेल पार्ट को आप क्या कहते हो, स्टैमन कहते हो, और फीमेल पार्ट को हम पिस्टल कहते हैं।
अब पॉलन ग्रेन और स्टैमिन्स क्या होता है? तो स्टैमिन तो आपका फीमेल पार्ट है ही। पॉलन ग्रेन कहाँ होते हैं आपके? सॉरी स्टैमन तो मेल पार्ट है। स्टैमन जो है वो पॉलन ग्रेन जो है वो स्टैमन में मौजूद होते हैं, जहाँ से वो आपके पिस्टल तक पहुँचते हैं। ओवरी एंड पॉलन ग्रेन्स क्या है? तो ओवरी जो है ये आपके ये जो पिस्टल है उसमें नीचे की तरफ होती है, जिसके, जिसमें पॉलन ग्रेन जब जाता है तो वो सब मिल करके जिगॉट बनाते हैं। पिस्टल्स एंड ओवरी क्या है? भाई ओवरी अभी मैंने बताया, तो सही कॉम्बिनेशन क्या है इसका? सही कॉम्बिनेशन या सही सही नाम जो है वो है स्टैमिन एंड पिस्टल, जहाँ पर आपके जो पिस्टल्स हैं ये आपका फीमेल ओके रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है फ्लावर का, और जो स्टैमिन है ये हमारे फ्लावर का मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। याद रहेगा आपको, मेल पार्ट को स्टैमिन और फीमेल पार्ट को हम पिस्टल कहते हैं। क्लियर है? चलिए तो भाई इसका जो ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? तो इस क्वेश्चन को हम यहीं खत्म करेंगे। आई होप आपको सबको समझ में आया होगा कि बाइसेक्सुअल फ्लावर्स के दो पार्ट्स कौन से हैं, तो बिल्कुल याद रखिएगा स्टैमिन्स एंड पिस्टल्स। नेक्स्ट है the plant which have unisexual flower. अब अगेन एक वर्ड आ गया है यूनिसेक्सुअल, ठीक है। अब यूनिसेक्सुअल का मतलब क्या होता है? यूनिसेक्सुअल का मतलब होता है जिसमें सिर्फ एक ही पार्ट हो, ठीक है, या तो मेल, ठीक है, और फीमेल। और का मतलब होता है या, मतलब या तो फीमेल हो या तो मेल हो, ठीक है। तो उस, ऐसे कौन से फ्लावर्स होते हैं? तुरई, लौकी, पंपकिन। अब ये जितने भी आपके इस तरीके के सब्जियां होती है, वेजिटेबल्स होते हैं, ये अपन वेजिटेबल की तरह यूज करते हैं, ठीक है, या ऐसे सारे फ्रूट्स जो कि आपके लौकी के टाइप के होते हैं, ठीक है, जैसे कि आपका कुकुम्बर है, तो इन सब के जो फ्लावर्स है ना, ये सब कैसे होते हैं? यूनिसेक्सुअल फ्लावर होते हैं। क्या होते हैं? यूनिसेक्सुअल फ्लावर। अभी आप देखिए तुरई, लौकी और पंपकिन, लगभग सबका जो स्वाद है, जो टेस्ट है, वो एक जैसा होता है, तो इसको याद रखने में आपको आसानी होगी। ये तीनों के तीनों कैसे होते हैं? ये तीनों जो है ये यूनिसेक्सुअल होते हैं। दैट मीन्स कि इनमें आ, सिर्फ और सिर्फ या तो फीमेल या मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होगा। क्लियर है? सो, इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर होना चाहिए ऑल ऑफ दीज, क्योंकि ये तीनों ही कैसे होते हैं? तीनों ही यूनिसेक्सुअल फ्लावर होते हैं। क्लियर है? भाई देखिए क्या है कि जब आप पूरा चैप्टर पढ़ लेते हैं, सारे चैप्टर्स पढ़ लेते हैं, तो आप कभी-कभी नाम भूल जाते हो। आपको चैप्टर के बारे में तो याद रहता है कि हाँ हमने इसमें ये सारी प्रोसेस पढ़ी हुई थी, लेकिन हम कभी-कभी उसके जो मेन नेम्स हैं कि भाई चलो बाइसेक्सुअल हमें पता है, यूनिसेक्सुअल हमें पता है, लेकिन आप ये भूल जाओगे कि यूनिसेक्सुअल के टाइप्स कौन-कौन से हैं। हो सकता है आप ये भूल जाएँ कि भाई बाइसेक्सुअल के टाइ-, ये जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है उसमें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स को हम स्टैमन और पिस्टल कहते हैं। तो इसलिए ये जो MCQ है ये आपको हेल्प कर सारी चीज़ों में करने वाला है। क्लियर है? चलिए तो यहाँ से अपन सेकंड क्वेश्चन खत्म करके पहुँच जाते हैं अब क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। तो seeds and fruits are formed by, seeds and fruits है ना, एक प्लांट से आपको क्या मिलता है? फ्रूट, और फ्रूट के अंदर होता है सीड। तो आपसे ये पूछ रहे हैं कि एक्चुअल में ये दोनों बनते किस चीज से हैं।
Ovary from fruits and ovule from seeds, ठीक है, ये जो आपका ओवरी है वो फ्रूट बनाता है और जो ओव्यूल्स होते हैं वो सीड्स बनाते हैं। या फिर ovary forms seeds and ovules from fruits, क्या ओवरी सीड में कन्वर्ट हो जाती है? ओवरी रहती है नीचे की तरफ इस तरह से, ठीक है, तो क्या ये ओवरी जो है, ठीक है, जिसमें ओव्यूल्स होते हैं, क्या ये ओवरी आपकी सीड और ओव्यूल जो है वो फ्रूट बनाएगा? ओके, नेक्स्ट है pollen grains form seeds and anther forms fruit, या pollen grain forms fruit and anther form seeds. अब देखिए पॉलन ग्रेन क्या करता है, पॉलन ग्रेन बेसिकली आपकी ओवरी में जाता है, वहाँ फीमेल, अ, रिप्रोडक्टिव पार्ट से मिल करके ये जैगॉट बनाते हैं, उसके बाद सीड फॉर्मेशन और फ्रूट होता है, ठीक है, तो ये तो दोनों कन्वर्ट नहीं होते, ठीक है। नेक्स्ट है ओवरी क्या सीड बनाती है या फिर ओव्यूल फॉर्म, अ, फ्रूट बनाता है। तो जो ओवरी होती है फ्लावर की, ठीक है, वो बेसिकली क्या होती है, वो अगर बढ़ जाए, ठीक है, उसका जो बिगर फॉर्म होता है वो बढ़ करके फ्रूट बनाता है, ठीक है। तो ये सीड्स नहीं बनाती, क्या बनाते हैं, फ्रूट। तो ओवरी जो रहती है फ्रूट, अ, फ्लावर की, वो धीरे-धीरे बढ़ करके फ्रूट बनाएगी और उसके अंदर जो ओव्यूल्स होते हैं वो सीड्स बनाते हैं, है ना। तो इस लाइन को बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि जो ओवरी है उसी का जो बड़ा वर्जन होता है, जब वो धीरे-धीरे बढ़ती जाए बढ़ती जाए तो वो आपको फ्रूट में मिल जाती है और जो ओव्यूल है वो सीड बनता है, ठीक है। So ovary forms fruit and ovules form seeds. Clear? चलिए next is question number 4, the, the male reproductive part is. अब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट क्या होता है? पिस्टल, स्टैमन, ओवरी या फ्लावर। क्या फ्लावर ही एक मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है? जी नहीं, फ्लावर के अंदर ये सारे पार्ट्स होते हैं, है ना। फ्लावर है और उसके अंदर ये सारी चीजें पाई जाती हैं। तो फ्लावर में या तो मेल प्रोडक्टिव पार्ट होगा या फीमेल होगा या दोनों होते हैं। तो फ्लावर तो इसका ऑप्शन नहीं है। ओवरी क्या होता है भाई? ओवरी तो नाम से समझ में आता है कि जो कि एक फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का पार्ट हो। देन उसके बाद स्टैमन या पिस्टल, तो इसमें से जो फीम-, आ, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसको हम स्टैमन कहते हैं, अभी हमने देखा था। और जो पिस्टल है ये आपका फीमेल का पा-, आ, रिप्रोडक्टिव पार्ट कहलाएगा फ्लावर में। क्लियर है? ठीक है, चलिए। So next question is question number 5, the flower which contain either pistil और स्टेमन आर कॉल्ड। अब ऐसे फ्लावर्स जिसमें या तो पिस्टल हो या स्टेमन हो, तो उसे आप क्या कहोगे? तो अभी मैंने आपको बताया कि ये दोनों क्या होते हैं, एक मेल पार्ट होता है और एक फीमेल होता है। तो जिसमें सिर्फ एक हो उसे हम क्या कहेंगे? यूनी। यूनी मतलब क्या होता है? वन। बाइसेक्सुअल का मतलब होता है दोनों चीजें होना, से-, अ, सेक्सुअल फ्लावर्स तो होते ही नहीं, यूनिसेक्सुअल और पॉलिनेशन फ्लावर। तो बेसिकली इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? Option number C, that is unisexual flower.
नेक्स्ट है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट इज. अब फ्लावर का जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है वो क्या होता है? स्टैमन, पॉलन ग्रेन्स, बर्ड या फिर पिस्टल। तो अभी हमने बताया कि स्टैमन तो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ठीक है, और जो पॉलन ग्रेन है ये इसमें पाए जाते हैं स्टैमन में, ठीक है। बर्ड क्या होती है? एक छोटा सा स्ट्रक्चर जो कि आपका प्लांट में किसी और फॉर्म में ग्रो कर जाएगा, या तो लीफ में कन्वर्ट होगा या स्टेम में कन्वर्ट होगा, या फिर बड एक अलग भी चीज़ होती है जो कि reproduction में यूज होती है, है ना। तो वो आप अपन दूसरी चीज़ में अपन पढ़े हुए थे reproduction में। लेकिन अगर फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात की जाए तो वो क्या होगा आपका पिस्टल। क्लियर है? तो अभी तक इतना तो हमें याद हो गया कि हमारे कौन-कौन से यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स होते हैं और बाइसेक्सुअल क्या होता है, और मेल पार्ट और फीमेल पार्ट ऑफ फ्लावर को हम क्या कहते हैं। क्लियर है? चलिए अब आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। The flower which contain both stamen and pistils are, तो अभी हमने देखा है इसका आंसर यूनी, बाइसेक्सुअल या एसेक्सुअल, तो ये क्या होगा? बाइसेक्सुअल। ठीक है, क्या होगा? Second option. Next question, the process in which plant can give rise to new plants without seed is called. अब ऐसी प्रोसेस जिसमें एक प्लांट से एक दूसरा प्लांट लग जाता है लेकिन सीड की जरूरत नहीं होती, उसे क्या कहोगे? Asexual reproduction, sexual reproduction, pollination या फिर फ्रेगमेंटेशन। तो वो प्रोसेस जिसमें हमारा जो प्लांट है वो ग्रो कर जाता है लेकिन सीड की रिक्वायरमेंट नहीं होती, उसे हम कहते हैं एसेक्सुअल reproduction. सेक्सुअल reproduction का एसेक्सुअल मतलब आपको आ, किसकी जरूरत नहीं है, सीड्स की रिक्वायरमेंट नहीं। सेक्सुअल में क्या होता है जिसमें आपके दोनों ही फीमेल और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की मदद से पॉलन ग्रेन्स के जाने की वजह से जो नया प्लांट प्रोड्यूस हो, ठीक है। पॉलिनेशन उसी प्रोसेस को कहते हैं जब पॉलन ग्रेन जो है वो आपका दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुंचता है तो आप उसे पॉलिनेशन की प्रोसेस कहते हो। फ्रेगमेंटेशन एक दूसरी चीज है जिसमें कि आप reproduction ही होता है लेकिन वो अलग तरीके का reproduction है, है ना, जिसमें कि एक प्लांट जो है वो दो पार्ट में टूट करके और ज़्यादा reproduction करता है। मतलब एक जो भी आपका मदर प्लांट है या जो, जो भी है पेरेंट प्लांट है वो दो पार्ट में टूटेगा और उससे एक नया प्लांट प्रोड्यूस हो जाता है, फिर उससे और होता जाता है। जैसे कि आपने कई सारी प्रोसेस में फ्रेगमेंटेशन को देखा होगा। लेकिन अगर यहाँ पे बात करें तो वो प्रोसेस जिसमें बिना सीड्स के reproduction हो तो हम उसे क्या कहते हैं, एसेक्सुअल reproduction. ठीक है, चलिए, आर फॉर्म्ड इन फंगी। अब ये इनमें से कौन सी चीज है जो फंगी में होती है, है ना। अब फंगी भी अपना reproduction करते हैं, ओके, तो वो कौन सा प्रोसेस है? क्या पॉलन ग्रेन्स की प्रोसेस होती है फंगी में? जी नहीं, पॉलन ग्रेन्स किस में होते हैं? फ्लावर्स में होते हैं, ठीक।
सीड्स काय में होते हैं? वो भी फ्लावर्स में, फ्रूट्स में होते हैं। बर्ड्स या स्पोर, तो भाई फंगी जो है वो कौन सा फॉर्मेशन करते हैं? तो वो करते हैं स्पोर फॉर्मेशन। कैसा फॉर्मेशन करते हैं? Spores formation. तो इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका होगा option, option number D, that is spore formation are formed in fungi. Spore किसमें बनते हैं? फंगी में। क्लियर है? Next, the, uh, the production of new individual from their parents is known as. अगर एक न्यू इंडिविजुअल बन रहा, मतलब एक नई चीज बन रही है अपने पेरेंट्स से, ठीक है, तो उस प्रोसेस को आप क्या कहोगे? पॉलिनेशन, reproduction, फर्टिलाइजेशन या फिर फ्रेगमेंटेशन। तो ये, सॉरी, ये क्या कहलाएगा आपका? ये कहलाएगा, वन सेकेंड, हाँ, the production of new individual from their parent is known as the reproduction, क्योंकि एक नया reproduction हो रहा है। पॉलिनेशन, फर्टिलाइजेशन, फ्रेगमेंटेशन, ये सभी इसकी प्रोसेस है, लेकिन इसको कहते क्या है? इसे कहते हैं reproduction, क्योंकि एक नई चीज डेवलप हो रही है, इसलिए आप इसे क्या कहोगे? इसे आप कहेंगे reproduction. क्लियर हुआ? क्वेश्चन नंबर 10 यहाँ पर खत्म करते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 पे पहुंचेंगे। सो 11 में पूछा है आपसे, the process in which new plants are produced from different vegetative parts such as leaves, stems and root is called. अब वेजिटेटिव पार्ट मतलब जिसको आप वेजिटेबल की तरह भी यूज करते हो, है ना। अब आप कई किस किस चीज को वेजिटेबल की तरह यूज करते हो, आपने सिक्स क्लास में पढ़ा होगा। स्टेम्स को, लीव्स को भी यूज करते हो आप, रूट्स को भी करते हो, तो ये सभी वेजिटेटिव पार्ट कहलाते हैं। तो अब वो प्रोसेस जिसमें कि वेजिटेटिव पार्ट से एक नया प्लांट प्रोड्यूस हो जाए, उसे हम क्या कहेंगे? reproduction की वो कौन सी प्रोसेस कहलाएगी, किस टाइप का reproduction कहलाएगा वो? Reproduction, फ्रेगमेंटेशन, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन या फिर फर्टिलाइजेशन। तो हम इसे कहेंगे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, क्योंकि यहाँ पर वेजिटेटिव पार्ट की वजह से एक नया प्लांट ग्रो हो रहा है। तो आप इसे क्या बोलोगे? इसे आप कहोगे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर? तो यहाँ पे खत्म होगा क्वेश्चन नंबर 11। हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। A small bulb like projection, okay, which comes out of yeast all, uh, is called, ठीक है। सो, वो प्रोजेक्शन जो कि यीस्ट में से बल्ब की तरह निकलता है, मान लीजिए कि इस तरीके का प्रोजेक्शन, एक यीस्ट ऐसा है, फिर धीरे धीरे से उसमें एक छोटा सा बड बनना शुरू हुआ, ठीक है, धीरे धीरे वो ऐसा स्टार्ट हो जाएगा, फिर ये ऐसा होता है और एक नया यीस्ट का प्रोडक्शन होना शुरू हो जाता है। तो ये जो बल्ब लाइक प्रोजेक्शन है इसे हम क्या कहते हैं? बड, स्पोर्स, जिगॉट या फिर फ्लावर, क्या कहते हैं इसे? तो ये जो बड होता है बेसिकली क्या होता है, ये बल्ब जो होता है उसे अपन कहते हैं बड, ठीक है, और ये बडिंग प्रोसेस की मदद से ये जो आपका यीस्ट है वो ग्रो करता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? बड, क्योंकि ये बड क्या होता है कि बेसिकली एक यीस्ट है, उसके ऊपर एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर ग्रो कर गया, जिसको आप क्या कहते हो, इसे आप बड कहते हो। और ये जो बड है फिर ये इससे डीअटैच हो जाता है। कैसे डीअटैच हो जाएगा? अलग हो जाता है और एक नया यीस्ट यहाँ पर देखिए क्रिएट हो गया। इस तरह से ये जो यीस्ट है ये reproduction करते हैं, मतलब कि किसके reproduction करते हैं ये? बडिंग से। किससे? बडिंग, ठीक है। बडिंग मतलब कि एक नया बड एक, अ, उस पेरेंट सेल में ही प्रोड्यूस हो जाए। पेरेंट सेल मतलब मान लीजिए यीस्ट सेल है, ठीक है, धीरे धीरे क्या हो रहा है कि इसमें एक छोटा सा बड क्रिएट हुआ, वो जब, अ, फाइनल स्टेज में आ गया, मतलब जब वो ग्रो कर गया प्रॉपरली, तो वो यहाँ से क्या हो जाता है, डी अटैच्ड हो जाता है, ठीक है। डी अटैच का मतलब क्या होता है, अपने उससे अलग हो जाना। तो ये डी अटैच होकर के खुद एक नया खुद का एक सेल क्रिएट करेगा और फिर उसमें भी बड फॉर्मेशन होते हैं। तो इस तरह से ये जो यीस्ट है वो धीरे-धीरे रिप्रोड्यूस होता होता फैल जाता है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन क्या है, bulb like projection which comes out of yeast is called bud. Clear है? तो बडिंग की मेथड से, बडिंग की प्रोसेस से ही ये अपना reproduction करते हैं। Next है, a division of elongate parent cell into two daughter cell is called. अब एक एलोंगेट पेरेंट सेल है, ठीक है, और वो टू डॉटर सेल मतलब वो खुद टूट करके दो सेल में टूट गया है, तो आप उसे क्या कहोगे? फ्रेगमेंटेशन, पॉलिनेशन, बाइनरी फिजन या फिर फर्टिलाइजेशन। तो फिजन का मतलब क्या होता है? टूटना। तो बाइनरी फिजन मतलब कि अपने एक बाइनरी से, अपने खुद के पेरेंट सेल से कोई सेल जनरेट जब हुआ हो टूट करके, तो हम उसे बाइनरी फिजन कहेंगे। तो यहाँ पे अगर कोई पेरेंट सेल दो डॉटर सेल में टूटी हुई है तो आप उसे क्या कहोगे? उसे आप कहोगे binary fission. That is option number C. Clear हुआ? सो भाई हर ऑप्शन को बहुत अच्छे से देखिए, क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझिए, तभी आपको आंसर क्लियर होता जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर 13 यहाँ पर हम खत्म करेंगे और आगे चल देंगे फटाफट से क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 14 में क्या बोला है आपसे? Splitting up of filament of alga, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं? Splitting of, of filament of alga. Alga का जो फिलामेंट है उसका स्प्लिट होना, स्प्लिट होने का मतलब क्या होता है? टूटना। So splitting up of filament of alga in two और मोर देन टू पार्ट, ठीक है, दो या दो से ज्यादा अगर पार्ट्स में कोई फिलामेंट टूट रहा है तो आप उसे क्या कहोगे? फर्टिलाइजेशन, फ्रेगमेंटेशन, पॉलिनेशन या फिर reproduction. तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाता है फ्रेगमेंटेशन, ठीक है। फ्रेगमेंटेशन में आ, ये वो प्रोसेस होती है, वन सेकेंड, हम्म, सो फ्रेगमेंटेशन की ये प्रोसेस होती है जिसमें कि एक जो पेरेंट सेल है ये टूट करके क्या करेगा, और ज़्यादा टुकड़ों में टूटेगा और ज़्यादा पार्ट्स में टूटेगा। तो इस फिलामेंट के टूटने की जो प्रोसेस है उसे हम फ्रेगमेंटेशन की प्रोसेस कहते हैं और ये भी एक reproduction की प्रोसेस है जिसकी वजह से एल्गा जो है वो धीरे धीरे फैलता है। अब एल्गा को आपने कहाँ देखा होगा, लेक में आपने देखा होगा ग्रीन कलर का स्लिमी स्लिमी सा वाटर आपको दिखता है। तो ये जो ग्रीन पैच हो जाता है उस पूरे लेक पर, ये क्या होती है, एल्गा। अब ये फैलती कैसे आपने देखा होगा, कोई तो इसको ग्रो करता नहीं है कि कुछ एक्स्ट्रा चीज डाल रहे हैं। तो एक जब प्रोड्यूस हो जाएगा एल्गा तो धीरे धीरे फिर वो अपना दो पार्ट में टूटेगा, फिर उसके दो पार्ट और दो पार्ट में टूटते टूटते, मतलब इस तरह से एक पार्ट टूटा, फिर वो और दो पार्ट में टूटेंगे, ठीक है। और ऐसा ये जो एल्गा है ये पूरे के पूरे पानी में या फिर जहां पर भी इसे फैलना होता है ये धीरे धीरे से फैलना शुरू कर जाता है, ठीक है। अब देखिए हर जगह से ये फैलेगा तो ये एक कौन सी प्रोसेस हो जाती है, फिर ये ये प्रोसेस कहलाती है हमारी फ्रेगमेंटेशन की प्रोसेस, जिसमें एक जो आपका एल्गा है वो दो या दो से पार्ट्स में टूट करके पूरे उसमें फैलना शुरू हो जाता है। इसका एग्जाम्पल याद रखिएगा, लेक में जो आपको ग्रीन ग्रीन सा पैच दिखता है वो एल्गा के कारण ही होता है। और ये क्या करती है एल्गा, ये फ्रेगमेंटेशन की मदद से reproduction करते हैं, है ना। और फ्रेगमेंटेशन वर्ड का मतलब समझ गए आप, अपने आप को दो या उससे भी ज्यादा पार्ट में तोड़ लेना। क्लियर है? चलिए next is question number 15। So in sexual reproduction a male and female gametes fuse to form. अब सेक्सुअल reproduction जो होता है, मतलब कि जो फ्लावर की मदद से होता है, उसमें जब मेल और फीमेल गैमेट्स मिलते हैं तो वो क्या बनाते हैं, फ्लावर बनाते हैं, फंगी, स्पोर या जाइगोट। अब ये जो सेक्सुअल reproduction है वो किस में होता है, फ्लावर में ही होता है। तो फ्लावर तो बनाएंगे नहीं क्योंकि फ्लावर के अंदर ये प्रोसेस होती है, उस मतलब फ्लावर में कुछ चीज बनती है, ठीक। तो क्या बनता है, फंगी बनेगा क्या? जी नहीं। स्पोर फॉर्मेशन मतलब क्या होता है, कुछ इस तरीके का फॉर्मेशन, जी नहीं, स्पोर फॉर्मेशन भी नहीं होता, ये आपके फंगी में होगा। तो क्या होगा, जाइगोट, ठीक है। तो जब मेल और फीमेल गैमेट्स मिलते हैं तो ये क्या बनाते हैं, जाइगोट बनाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा option number D. Next question number 16, the transfer of pollen from anther to stigma of a flower, ठीक है, पोलन का एंथर से फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुंचना, ठीक है। अब फ्लावर में क्या होता है, एक एंथर होता है, एक स्टिग्मा होता है। एंथर में होते हैं भाई आपके पॉलन ग्रेन्स, तो ये जो पॉलन का होता है एंथर से निकल के स्टिग्मा, खुद के फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुंचना या फिर किसी और फ्लावर के स्टिग्मा तक अगर वो पहुंच जाता है, मतलब स्टिग्मा मतलब ये जो बीच वाला पोर्शन होता है, ठीक है, तो अगर इस तक ये पॉलन ग्रेन पहुंच रहे हैं, ठीक है, तो इसको क्या कहेंगे, ठीक है, आ, तो उसको क्या कहते हैं अपन, फ्रेगमेंटेशन, फर्टिलाइजेशन या फिर या फिर पॉलिनेशन या reproduction. तो पॉलन ग्रेन की आ, आ रहे हैं इसलिए इसको क्या कहेंगे हम? Pollination, that is option number C. Okay, pollen grain का ट्रांसफर क्या कहलाता है? Transfer of pollen, that is pollination. याद रखिएगा, transfer of pollen, pollination. Clear है? Question number 17, if the pollen lands on the stigma of the same flower it is called. ठीक है, अगर पॉलन जो है, अब हर फ्लावर में अपना स्टिग्मा होता है, हर फ्लावर में अपने पॉलन ग्रेन्स होते हैं, क्लियर है? तो हर फ्लावर की बात मतलब जो बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं उनकी बात कर रही हूँ कि जितने भी बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं, है ना, किसकी बात कर रहे हैं अपन? बाइसेक्सुअल फ्लावर। तो जितने भी बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं उनमें उनका मेल एंड फीमेल दोनों पार्ट्स होते हैं, ठीक है, दैट इज उसमें स्टिग्मा एंड पॉलन ग्रेन दोनों में होता है, क्लियर है? तो जब खुद के ही स्टिग्मा में पॉलन ग्रेन्स आ जाते हैं, ठीक है, जब किसी फ्लावर के, है ना, जब किसी फ्लावर के स्टिग्मा में उसी का ही पॉलन ग्रेन आ जाए, same stigma plus same pollen grain, same का मतलब यहाँ पर क्या है कि वही फ्लावर की बात कर रही हूँ, ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, यही आपसे उन्होंने पूछा है कि अगर उसी फ्लावर के स्टिग्मा में उसी फ्लावर के पॉलन ग्रेन्स आ जाते हैं तो आप उसे क्या कहोगे, cross pollination, self pollination, right pollination या फिर पॉलिनेशन ही कहते हैं। तो भाई पॉलिनेशन तो है जो है ये दो तरीके का हो सकता है, एक होता है आपका सेल्फ और दूसरा होता है क्रॉस। ठीक है, पॉलिनेशन कैसे होता है, दो तरीके का, सेल्फ और क्रॉस। अब सेल्फ का मतलब क्या होता है, अगर फ्लावर के सेम स्टिग्मा में सेम प्लांट पॉलन ग्रेन आ जाए उसी फ्लावर में, तो हम उसे क्या कहते हैं, तो हम उसे कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। ठीक है, मतलब कि जिसमें एक ही फ्लावर इन्वॉल्व हो, ठीक है, सेम प्लांट का फ्लावर, सेम फ्लावर है ना, एक ही फ्लावर में उसके सेम चीजें आ जाए। और क्रॉस पॉलिनेशन का मतलब क्या होता है, टू डिफरेंट फ्लावर में अगर ये चीज होती है, टू डिफरेंट फ्लावर में, है ना, टू डिफरेंट फ्लावर का मतलब क्या है कि अब एक फ्लावर का स्टिग्मा दूसरे फ्लावर के, एक फ्लावर का जो पॉलन ग्रेन है वो दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा तक पहुँचता है, तो उसे आप क्रॉस पॉलिनेशन कहते हो। और सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब क्या होता है कि सेम फ्लावर में ही अगर स्टिग्मा में पॉलन ग्रेन्स आ जाए तो आप उसे सेल्फ पॉलिनेशन कहोगे। और यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, वही पूछा है कि if the pollen land on the stigma of the same flower, उसी फ्लावर के स्टिग्मा में उसी फ्लावर का पॉलन ग्रेन अगर आ जाए तो हम उसे क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे सेल्फ पॉलिनेशन। क्या कहेंगे, सेल्फ पॉलिनेशन। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, question number 18, when you add yeast to dough it rises because.
अब जब आप यीस्ट डालते हो डो में, जैसे आप छोले भटूरे खाते हो तो उसके भी जो ये जो डो बनता है उसका, उसमें भी क्या डाला जाता है, यीस्ट डाला जाता है। तो धीरे धीरे क्या होता है, वो जो डो है, जो आटा होता है, जो गुथा हुआ आटा होता है जिसको अपन डो कहते हैं, वो धीरे धीरे बढ़ने लगता है, राइज होने लगता है। तो क्यों ऐसा होता होगा? Yeast cell reproduce by budding. क्या उसके अंदर जो यीस्ट की सेल है वो बडिंग के कारण रिप्रोड्यूस हो रही है, मतलब कि और ज्यादा यीस्ट का जो ग्रो है वो हो रहा है उसमें, या फिर budding yeast cell from chains, ये जो बडिंग यीस्ट सेल है वो एक चेन बना लेते हैं, है ना, मतलब ये जो यीस्ट की सेल है वो एक चेन बना रही है। The rapidly reproducing yeast cell releases carbon dioxide due to the respiration, या फिर ये जो यीस्ट है वो जो कि रिप्रोड्यूस हो रही है उसके अंदर, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हुआ है reproduction के, रेस्पिरेशन के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड क्योंकि ये प्रोड्यूस करती है, इस वजह से क्या वो फूल रहा है, या फिर of the bulk of new yeast cell, या फिर बहुत सारी यीस्ट सेल हो जाती हैं जिसके कारण। तो भाई इसका सही ऑप्शन है कि आ, the rapidly reproducing yeast cell releases the carbon dioxide. ये जो यीस्ट सेल है वो बेसिकली क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से ये जो आपका यीस्ट है वो धीरे धीरे आपको फूलता हुआ नजर आता है। क्योंकि हमने रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में पढ़ा था कि जो यीस्ट सेल है वो क्या करती है, वो कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करती है, ठीक है, और उसे ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, मतलब कि वो सेलुलर रेस्पिरेशन नहीं करेगी, जी सेलुलर रेस्पिरेशन करेगी, तो जिसकी वजह से ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है आपका वो प्रोड्यूस होती है और इसकी वजह से जो डो है वो फूला हुआ नजर आता है। क्लियर है? चलिए next is question number 19। So in onion and garlic new plants are produced from. अब अनियन और गार्लिक को आपके अपने घर में देखा होगा, अगर अनियन बहुत दिनों तक रखा रहता है तो उसमें ही क्या प्रोड्यूस होने लग जाता है, ग्रीन ग्रीन सी लीव्स प्रोड्यूस होने लगती हैं। और अनियन और गार्लिक बेसिकली है क्या, ये पार्ट है आपके रूट्स का, है ना। सो, आ, इसी में अगर एक नया प्लांट प्रोड्यूस हो जाए तो उसे आप क्या कहोगे, बल्ब्स, ट्यूब्स, लीफ बर्ड या फिर सब एरियल स्टैम्प्स। क्या कहेंगे इसे, बल्ब्स, ठीक है, इसे कहेंगे हम option number A, that is bulbs. Clear हुआ? अब है नेक्स्ट क्वेश्चन 20 क्वेश्चन, जिसमें आपसे पूछा है कि tiny cells protected by the thick wall and capable of producing new plant are called. अब वो सारी सेल्स, ठीक है, जो कि एक थिक वॉल से प्रोटेक्टेड होती है और एक नया प्लांट प्रोड्यूस करने में कैपेबल हो, तो क्या वो सीड्स है, स्पोर्स है, बर्ड्स है या फिर गैमेट्स है? तो वही ये जो छोटी छोटी सी सेल्स की अगर बात की जा रही है तो वो सेल होती है स्पोर्स, ठीक है, जो कि हमारे बहुत अच्छी तरीके से एक थिक वॉल से कवर्ड होती है। जब उसमें डिफ्यूजन होता है तो फिर एक नए नए छोटे छोटे से आपके स्पोर फॉर्मेशन से एक नया फंगी क्रिएट हो जाता है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 21, rose and lemon are grown from. अब ये जो रोज और लेमन है बेसिकली वो किसकी मदद से ग्रोन होते हैं? ट्यूबर्स से। क्या उसमें स्टैम ट्यूबर्स, बल्ब्स, स्टैम कटिंग या फिर लीफ बर्ड्स। तो किसकी मदद से होते हैं? क्या उसमें बल्ब्स ग्रो कर जाते हैं, जैसे कि आपके पोटैटो में छोटा-छोटे से बल्ब्स ग्रो करते हैं? क्या रोज के प्लांट में ऐसे बल्ब ग्रो करते हैं? तो बल्ब का मतलब आप समझ रहे हैं ना, मतलब कि पोटैटो को आपने कई बार रखा हुआ होगा कि उसमें एक छोटे-छोटे से वाइट वाइट से स्ट्रक्चर प्रोड्यूस हो जाता है, तो वो क्या होता है, उसके बल्ब्स होते हैं, ठीक है। वही धीरे-धीरे ग्रो करके एक नया प्लांट अगर आप उसको कट करके, अ, सॉइल में लगा दें तो आप देखोगे कि आपको पोटैटो प्लांट मिलना शुरू हो जाएगा। क्लियर है? सो, मतलब, अ, क्या रोज प्लांट भी इसी तरीके से लगता है? जी नहीं। क्या उसमें ट्यूबर्स होते हैं, ट्यूब की मदद से, स्टैम की मदद से होता है, या फिर स्टैम को कट करके आप अगर उसे किसी और सॉइल में लगा दे तो उससे रोज और लेमन ग्रो कर जाएगा? तो जी हाँ, हम अगर रोज या लेमन को उसके स्टेम कट करके अगर आप दूसरी सॉइल में लगा दोगे तो भी आपको क्या मिल जाएगा, तो भी आपको एक नया प्लांट मिल जाएगा। तो इसका ऑप्शन होगा option number C, that is stem cutting. Next is question number 22। So the mode of reproduction in which an individual produces offspring without the help of another, uh, and another individual is called. अब वो reproduction जिसमें कि एक इंडिविजुअल रिप्रोड्यूस हो जाता है और दूसरे इंडिविजुअल की उसमें ज़रूरत नहीं होती, तो उसे क्या कहते हैं? Asexual reproduction, fertilization, spore formation या फिर वेजिटेटिव reproduction. तो जिसमें एक ही इंडिविजुअल हो, दूसरे की रिक्वायरमेंट ना हो, तो उस वर्ड के लिए सही सही जो वर्ड है वो है एसेक्सुअल reproduction, जिसमें एक ही की जरूरत होती है, दो इंडिविजुअल्स की जरूरत ना हो। क्लियर है? अब है terms and mosses produce by. अब ये जो आपका टर्म्स एंड मॉसेस है वो किसकी वजह से प्रोड्यूस होते हैं? फर्टिलाइजेशन से, वेजिटेट, वेजिटेशन से, स्पोर फॉर्मेशन से या फिर पॉलिनेशन से। तो भाई ये जो आपके काई है, जिसको अपन नॉर्मली बोलते हैं काई, ठीक है, जो कि आपने कहीं जंगल में या पेड़ों के नीचे या पानी के आसपास देखा होगा, तो बेसिकली ये जो स्पोर फॉर्मेशन होता है उसकी वजह से ये टर्म्स एंड मोसेस रिप्रोड्यूस होते हैं। किसकी वजह से? स्पोर फॉर्मेशन के कारण, ठीक है, किसके कारण? स्पोर फॉर्मेशन के कारण। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। अब आपने ये देखा होगा ना, पेड़ के नीचे हल्की हल्की सी काई होती है ग्रीन ग्रीन कलर की, जिसको अपन मॉस कहते हैं, तो वही पूरा फैलती कैसे है? तो वो स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू reproduction करती है और धीरे धीरे पूरी जगह पर फैल जाती है। जहां पर थोड़ी सा, थोड़ा सा मॉइस्चर हो, कंटेंट हो, तो पानी के आसपास या ट्रीज के आसपास ये आपको देखने को मिल जाती है। क्लियर हुआ? चलिए next is question number 24। The reproduction part of the reproduction part of the plant is, the reproductive part होना चाहिए ये। So the reproductive part of the plant is leaf, stem, root and flower. इसमें से reproduction पार्ट किसको कह सकते हैं अपन? तो भाई reproduction पार्ट जो होता है वो होता है फ्लावर, क्योंकि इसमें मेल और फीमेल पार्ट्स होते हैं, स्टैमन होता है, पिस्टल होता है, जिसकी मदद से reproduction, reproduction करता है। तो प्लांट की अगर एक बात करें तो उसमें जो फ्लावर होगा वो उसका रिप्रोडक्टिव पार्ट कहलाता है। क्लियर है? क्योंकि इन्हीं में ही सारी चीजें होती हैं। Next is question number 25।
The process of fusion of the male and female gamete is called. अब ये अगर फ्यूजन हो रहा है मेल गैमेट्स का और फीमेल गैमेट्स का, उन दोनों का मिलना हो रहा है, गैमेट्स दोनों मिल रहे हैं, तो उसको क्या कहोगे आप? फर्टिलाइजेशन, पॉलिनेशन, reproduction या फिर सीड फॉर्मेशन। अब सीड फॉर्मेशन होता है इनके, आ, फ्यूजन के बाद, ये बाद की प्रोसेस है, लेकिन फ्यूजन की जो प्रोसेस है उसको क्या कहते हैं? Reproduction कहते हैं। तो ये पूरी प्रोसेस reproduction कहलाती है, ठीक है, लेकिन फ्यूजन की प्रोसेस नहीं। फिर क्या पॉलिनेशन होता है, तो पॉलिनेशन का मतलब क्या होता है? पॉलन ग्रेन का स्टिग्मा तक पहुंचना, ये पॉलिनेशन की प्रोसेस है। तो इसका सही वर्ड क्या होगा? इसके लिए सही वर्ड होगा fertilization, that is option number A. Clear है? Next is question number 26, mature ovary forms the. अब मैच्योर ओवरी का मतलब क्या होता है कि एक जो ओवरी होती है फ्लावर की, ठीक है, धीरे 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 वो ग्रो करती गई, मैच्योर हो गई, तो वो किसका फॉर्म लेती है? वो ले लेती है फ्रूट का फॉर्म, और उसके अंदर जो ओव्यूल्स होते हैं वो बन जाते हैं सीड्स। क्लियर है? तो इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा सीड, स्टैमन, पिस्टल या फ्रूट। तो हमने अभी बताया फ्रूट। क्लियर है? चले, so next is question number 27। Question number 27 है स्पेयर, uh, प्रोड्यूसिंग प्लांट इज। अब स्पोर प्रोड्यूसिंग, प्रोड्यूसिंग प्लांट क्या होता है? तो rose, bread mould, potato, ginger. तो भाई स्पोर फॉर्मेशन जो है वो आपके यीस्ट में होता है, ठीक है। दैट मीन्स कि यहाँ पर यीस्ट कहाँ पर यूज हो सकता है? ब्रेड मोल्ड में। रोज, पोटैटो और जिंजर तो आपके नेचुरल, अ, ऐसी चीजें हैं जो कि यीस्ट फॉर्मेशन से नहीं होती, तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या होगा? Bread mould. क्लियर हुआ? आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ब्रायोफिलम। तो भाई ब्रायोफिलम की एक छोटी सी हमने लीव्स का आपको बना करके दिखाई हुई थी। ब्रायोफिलम्स के लीफ क्या होती है कि इसके अंदर दूसरा प्लांट जो है वो ग्रो करना शुरू कर जाता है इसके लीफ से ही, ब्रायोफिलम की। So Bryophyllum can reproduce by its stem, leaves, roots, flowers. तो ब्रायोफिलम्स की जो, uh, जो reproduction होता है ब्रायोफिलम का, वो उसके लीफ से ही हो सकता है, ठीक है। That is option number B. Okay, next is question number 29. The seeds dispersal of by birds and animals are. अगर ये जो सीड्स डिस्पर्स होती है बर्ड और एनिमल की मदद से, वो क्या होती है? क्या उसमें स्मेल कम होती है या फिर वेरी स्मेली होते हैं, विद स्मेल एंड नेक्टर, या नन ऑफ दीज। तो बेसिकली अगर बर्ड और एनिमल्स जो हैं वो अगर, अ, सीड्स का डिस्पर्सल करते हैं तो स्मेल तो उसमें होती ही है, लेकिन साथ में इसमें नेक्टर भी प्रेजेंट हो सकता है, क्योंकि कई जो बर्ड्स हैं वो फ्लावर के नेक्टर को भी अपने साथ में लेकर, अ, उड़ती हैं, ठीक है। सो बेसिकली इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा option number C, that is with smell and nectar. Next question is question number 30. So which part of the flower forms fruit? तो कौन सा पार्ट होता है फ्लावर का जो कि फ्रूट बना लेता है? सीड, ओवरी, पेटल या स्टैमन। तो अभी हमने देखा है कि ओवरी जो है वो जब मैच्योर हो जाती है, वो जब ग्रो कर जाती है तो वो फ्रूट में कन्वर्ट होती है, इसलिए इसका ऑप्शन होगा option number B.
Next question, question number 31। Okay, so the cotyledon of the, uh, following come out of the soil when the seeds germinate. ठीक है, अब ये कॉटिलेडन का मतलब क्या होता है? ठीक है, सो इसका मतलब होता है कि किसी सीड में से अगर डायरेक्टली लीव्स प्रोड्यूस होना शुरू हो जाए तो उसे कहते हैं उसका कॉटिलेडन। ठीक है, तो कॉटिलेडन इसमें से किसमें होता है? ग्राम, मेथी, टैमरिन या फिर ऑल द अबव। तो टैमरिन जो होता है उसकी सीड से ही एक छोटी सी पत्तियां या लीव्स प्रोड्यूस होना शुरू हो जाती हैं, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? टैमरिन। ठीक है, टैमरिन मतलब इमली। Next is pollination is formation of flower from buds, flower का बर्ड्स की हेल्प से बनना, falling, falling of pollen grain stigma, pollen grains का स्टिग्मा के ऊपर फॉल होना, या फिर transfer of pollen grain to stigma, या ये बोले कि ट्रांसफर अगर पॉलन ग्रेन स्टिग्मा तक ट्रांसफर हो रहा है पॉलन ग्रेन का तो उसे क्या हम पॉलिनेशन कर, कहते हैं, या फिर ये सही चीजें सारी की सारी चीजें सही है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। इसका मतलब transfer of pollen grain to stigma. भाई फॉलन, फॉलिंग नहीं होता, ना ही फॉर्मेशन ऑफ फ्लावर होता है बड की हेल्प से। इसका सही ऑप्शन होगा option number C, that is transfer of pollen grain to stigma. Clear है? चलिए, तो ये हो गया पॉलिनेशन। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ। So which of the following has unisexual flower. इसमें से यूनिसेक्सुअल फ्लावर किसका होता है? तो हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि तुरई, लौकी और पंपकिन जो है इन सभी के फ्लावर जो है वो यूनिसेक्सुअल होते हैं, इसलिए इसका आंसर होगा all of these. Next question पे चलेंगे फटाफट से। तो क्वेश्चन नंबर 34 पूछा गया है, which part of flower changes into fruit. Part, flower, जो आपका, फ्लावर होता है उसका कौन सा पार्ट जो है वो फ्रूट में कन्वर्ट होता है? तो भाई फ्ला-, फ्लावर की जो ओवरी होती है वही फ्रूट में कन्वर्ट होती है, और ये हो गया ऑप्शन नंबर सी। और इसके साथ हम खत्म करेंगे आपके chapter 12 का एमसीक्यू। आई होप आपको ये multiple choice questions of reproduction in plants clear हुआ होगा। इसका जो कॉन्सेप्ट वीडियो है वो भी ऑलरेडी बना हुआ है। अगर आप एक एक टॉपिक को फिर से रिवाइज करना चाहते हैं तो रिवीजन वीडियो भी हमने प्रिपेयर किया हुआ है, तो जाइए और दोनों वीडियो को जरूर देखिए। और एमसीक्यू आपको तभी समझ में ज़्यादा अच्छी तरीके से आएगा जब आपने अगर ये दोनों वीडियोस देखे हुए हैं। वेल, कहाँ से देखेंगे आप ये वीडियो या फिर और दूसरे चैप्टर के MCQs, तो आप देख सकते हैं magnet brains डॉट कॉम पर। आपको करना क्या है, सिर्फ अपनी क्लास को सिलेक्ट करना है। मान लीजिए आप class 7 है, जो कि आप है ही, तो क्लास 7 को आप सिलेक्ट करिएगा। जैसे ही क्लास 7 को सिलेक्ट करते हैं तो आपको इस तरह से फोल्डर दिखेगा। इस फोल्डर पे आपको जाना है वॉच नाउ सुरभि तिवारी करके। जैसे आप वॉच नाउ पर जाएंगे तो आपको नीचे की तरफ सारे चैप्टर्स दिखेंगे, उनके टॉपिक्स दिखेंगे, सब टॉपिक्स सब कुछ वहां पर है। एमसीक्यू भी लिखा हुआ है, हर चैप्टर का एमसीक्यू उसके उसके टॉपिक्स के साथ में ही है। आपको जस्ट उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक वीडियो ओपन हो जाएगा। अब वो चाहे MCQ का हो, चाहे रिवीजन, चाहे आप अगर पूरा कॉन्सेप्ट वीडियो देख रहे हैं तो वो वीडियो आपका ओपन हो जाएगा। उस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, तभी आपको टॉपिक या MCQ क्लियर होगा। जब आप पूरा वीडियो देख लें और आपको अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और वीडियो को शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ। साथ ही साथ चैनल को भी शेयर करिए सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो आपसे थोड़ी छोटी या बड़ी क्लास में है। दैट मीन्स कि हमारे पास है 100% free classes from kindergarten to class 12। तो आप किसी के भी साथ इस चैनल को शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी सारी फैसिलिटीज़ का फ़ायदा उठा सके। और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट है आपके चैप्टर से रिलेटेड, चाहे सब्जेक्ट से रिलेटेड, क्लास से रिलेटेड, सब कुछ आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। ओके, अब मैं मिलूंगी आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay happy, stay healthy. Thank you so much.